देखिए, हमारी जो वहाँ की शिक्षा मंत्री आतिशी जी ने, उन्होंने एक घोषणा की थी कि आज वो सुबह 10 बजे ईडी की पोल खोलेंगे। उससे पहले ही इन लोगों ने सुबह सात बजे हमारे सांसद, राज्यसभा सांसद एन टी गुप्ता जी और हमारे बहुत सारे जो नेता हैं दिल्ली के, उनके यहाँ पे छापा मारा। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अब तक जो शराब घोटाला है उसमें क्या मिला, प्रेजेंट कीजिए आप। वो उनसे कोर्ट भी पूछ चुका है। जब कुछ ग्राउंड पे कुछ है ही नहीं, अभी किसी आरोपी ने कह दिया कि मैं फलाने के घर दो करोड़ दे के आया, कल को मैं कह दूं मैं प्रधानमंत्री के घर दो करोड़ दे के आया, तो प्रधानमंत्री को गिरफ्तार कर लेंगे। तो ये तो सरासर उन जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रहे हैं।
हरियाणा के अंदर चुनावी बिगुल कभी भी बज सकता है। दोस्तों, पूरे देश भर में ईडी की रेड जारी है, जिसके चलते विपक्ष में बैठी जितनी भी सरकारें हैं वो बीजेपी के ऊपर आरोप लगा रही हैं कि बीजेपी को आज के समय में विपक्ष से बहुत ही ज्यादा खतरा है। और इसी के चलते देश भर में आज के समय में जो सबसे बड़ा मुद्दा सुर्खियों में चल रहा है वो है हाल ही में हुई लोकतंत्र की हत्या का। उसको लेकर भी बीजेपी के ऊपर आरोप लग रहे हैं। देश के प्रधानमंत्री सन दो तक भारत को विकसित भारत बनाने के लक्ष्य को लेकर चल रहे हैं, लेकिन आप देख सकते देख सकते हैं हरियाणा के अंदर बेरोजगारी के चलते जो देश के साथ साथ हरियाणा के युवा हैं वो विदेश की ओर अपना रुख करते नजर आ रहे हैं। और इसी के चलते विपक्ष में बैठी आम आदमी पार्टी की जो टीम है, जो कार्यकर्ता हैं, जो नेता हैं, वो सात फरवरी की सुबह हरियाणा के सीएम के हाउस का घेराव करने जा रहे हैं। देखते हैं क्या कुछ इनसे इन्हें हासिल होगा इस घेराव के चलते, क्या इनके मेन मुद्दे रहने वाले हैं। और आज मैं पहुंच चुकी हूं यमुनानगर के ही आम आदमी पार्टी के जिला कार्यालय में। तस्वीरें देख सकते हैं, लक्ष्मण विनायक हमारे साथ है, ललित त्यागी हमारे साथ है, विकास जी हैं, मोहित जी हैं, सब जुड़े हैं। एक बार मुद्दा जान लेते हैं, क्या मुद्दा रहने वाला है घेराव के चलते। विनायक जी, सबसे पहले तो Yamunanagar city news channel पर फिर से आपका स्वागत करते हैं।
Thank you ma'am, thank you.
एक बहुत बड़े मुद्दे को लेकर चल रहे हैं, महंगाई के चलते या बेरोजगारी के चलते।
बिल्कुल मैडम, कल का जो मुद्दा हमारा मेन जो है वो रहने वाला है वो बेरोज़गारी को लेके है, क्योंकि आप जानते हैं कि देश में आज जो है वो बेरोज़गारी पूरी चरम सीमा पर है।
जी
उसके साथ साथ क्योंकि देश में है तो हरियाणा में भी है। बात होती थी 2014 में ढाई करोड़ लोगों को रोज़गार देने की, उल्टा जो है वो रोज़गार जो है छीने गए हैं। रोज़गार मिलने की बजाय जो विदेशी कंपनियां थी यहाँ से शिफ्ट हो गई हैं। जो सरकार थी, सरकार ने काम जो है वो ठेकों पे दे दिए, जबकि कोई सरकारी नौकरियां जो हैं वो अदारा जो सरकारी दायरा जो नौकरियां देता था उसको पूरी तरह से तबाह कर दिया गया और वो उस सरकारी दायरे को जो है वो प्राइवेट हाथों में सौंप दिया गया। और वही असर जो है हरियाणा में भी देखने को मिला। हरियाणा में आज जो है एक भ्रष्ट, निकम्मी और आदर्शी सरकार होने की वजह से जो है दो लाख सरकारी पद जो हैं वो खाली पड़े हुए हैं। बात होती थी हरियाणा में भी हर साल जो है दो लाख नौकरियां देने की, पर वो कोई दो लाख नौकरियां नहीं दी गई। पेपर तो लिए गए, पेपर लिए गए, पेपरों से जो है हज़ारों करोड़ रुपए इकट्ठे भी किए गए और उन रुपयों को या तो सरकार जो है वो भ्रष्टाचार में इस्तेमाल कर गई या अब जो हम बात करते हैं कि सरकार जो दो लाख पद पड़े हैं उनको जल्द से जल्द भरे।
हम्म।
टीचरों की भर्तियां खाली पड़ी हैं, इकहत्तर हज़ार नौकरियां टीचरों की खाली पड़ी हैं, इस तरह पुलिस डिपार्टमेंट में खाली पड़ी हैं, फायर ब्रिगेड डिपार्टमेंट में खाली पड़ी हैं, हमारी प्राइमरी एजुकेशन में खाली पड़ी हैं, मतलब हज़ारों दो लाख पद जो होते हैं ये लगभग।
हम्म। हम्म।
तो अगर दो लाख लोगों को रोज़गार दे तो जो हमारा युवा है, जो आज बेरोज़गारी में नंबर एक हरियाणा हुआ है इनकी वजह से, सरकार की नीतियों की वजह से, अगर उन लोगों को रोज़गार मिले तो वो ना तो भ्रष्टाचार, ना तो वो नशों की तरफ जाएं, ना आत्महत्या करने पे मजबूर हों।
हम्म। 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 हम्म।
आज हरियाणा में जो हर तीन में से एक ग्रेजुएट जो बच्चा है वो बेरोज़गार है।
हम्म। विनायक जी, युवाओं को रोजगार दिलवाने के चलते इतना बड़ा कदम उठाने जा रहे हैं, सीएम के हाउस का घेराव करने जा रहे हैं। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ, यमुनानगर के कितने युवा ऐसे हैं जो कल काफिला लेकर आप लोगों के साथ सहयोग करने के लिए चलेंगे? कितने की संख्या लगाकर चल रहे हैं आप?
मैडम मैडम कल जो है कम से कम यमुनानगर ज़िले से ही पाँच सात सौ लोगों का अभी हमने टारगेट लिया है कि पाँच सौ लोग तो हम कम से कम जो है वहाँ पर लेके जा रहे हैं और वहाँ पर कल हज़ारों की तादाद में जो है वो युवा इकट्ठे होंगे।
हम्म। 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 आ, सरकार तो इजराइल जैसे देश के अंदर, विदेश के अंदर आ, युवाओं को नौकरियां दे रही है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब तो दो हज़ार सैंतालीस को आ, लक्ष्य आ, मतलब विकसित भारत को लेकर चल रहे हैं। क्या लगता है उनका सपना, उनका ये जो ख्वाब है ये पूरा होगा? क्या लगता है आपको?
मैडम, जो हमारा देश था वो अंडर डेवलप में इन्होंने डाल दिया, जो डेवलपिंग कंट्री का भी होता था, भाजपा सरकार ने उसे अंडर डेवलप कंट्री में डाल दिया।
हम्म।
बात तो विकसित भारत की बात करते हैं, सबसे पहले तो आज जो संविधान है उसको बचाने की ही ये सोच लें, वो भी नहीं बचाया जा रहा।
हम्म। हम्म।
सारी लोकतांत्रिक संस्थाएं जो देश की थी, जो स्वतंत्र निर्णय लेती थी, आज उन पर भी जो है इन्होंने उस पर डाका डाल दिया है, अपने लोग वहाँ पर बैठा दिए हैं, जिसकी वजह से अपनी मनमानी चल रही है, लोकतंत्र की हत्या हो रही है। इवन यहाँ तक जो इनका विवेक ओबराय प्रधानमंत्री का जो आर्थिक सलाहकार है, वो तक कहता है कि हमने ये दो हज़ार सैंतालीस तक जो बयालीस तक ये संविधान की उपयोगिता ख़त्म हो जानी है, संविधान की ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म।
तो इस तरह से अगर लोकतंत्र की हत्या करने पे मजबूर हुए तो हम लोग जो हैं, युवा हैं, आम आदमी पार्टी के जो लोग हैं, वो सड़कों पे उतरने पर मजबूर होंगे।
विनायक जी, आपका जो बेरोजगारी का ये मुद्दा है ये काफी हद तक सही भी है, क्योंकि अगर आज हम देश के गांव-गांव को देखें तो बहुत से युवा बेरोजगारी के चलते विदेश की ओर अपना रुख कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल मैम, कमी सरकार नौकरियां नहीं दे पा रही।
कमी कहाँ आ रही है आखिरकार? हम्म।
इजराइल में ही दस हज़ार लोगों को, जो युवाओं को रोजगार देने की बात हो रही है, जबकि विदेश जो फॉरेन कंट्री है वो वहाँ से अपने निकाल रही है और हमारे जो खट्टर साहब हैं वहाँ पर चौंकना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इनको कोई उनकी जान की परवाह नहीं है हमारे युवाओं की।
हम्म।
जिस तरह से सेंट्रल सरकार को जो है अपना सेना में जो है वो सेना में जो नौकरी, अग्निवीर की नौकरी देकर वहाँ पे झोंक रही है, ये अपना उधर झोंक देना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो बहुत शर्म की बात है सरकार के लिए।
जी, तो इसी के चलते आप देख सकते हैं ललित त्यागी हमारे साथ जुड़े हैं। ललित जी, पूरे देश भर का आज का सबसे बड़ा सुर्खियों में कहलाए जाने वाला मुद्दा, हाल ही में चंडीगढ़ में जो मेयर का इलेक्शन हुआ है, जिसमें लोकतंत्र की, आप विपक्ष में बैठी सरकारें कह रही हैं कि लोकतंत्र की सरेआम धज्जियां उड़ाई गई हैं, एक तरह से हत्या हुई है, उसे आप, इस मुद्दे को आप किस नजरिए से देख रहे हैं, क्या लगता है आपको?
नहीं, आप पहले तो विपक्ष तो कह ही रहा है, कल हमारे जो सुप्रीम कोर्ट के माननीय न्यायाधीश जी हैं, मुख्य न्यायाधीश जी, उन्होंने सख्त टिप्पणी करी है कि लोकतंत्र की हत्या नहीं होने देंगे।
हम्म।
जो प्रेजाइडिंग अफसर है वो बीजेपी का नेता है, चंडीगढ़ का माइनॉरिटी सेल का बीजेपी का नेता है, तो उसको पहले तो ये देखा जाए कि उसको इंस्ट्रक्शन कहाँ से मिली है, उसको इंस्ट्रक्शन कहाँ से मिली है। वो मार्क कर रहा है, उसने आठ वोट जो हमारी रद्द करी हैं वो उसके मार्क से रद्द करी गई हैं, वो क्लियरली आप वीडियो में देख सकते हैं। और भाजपा जो है, हम यहाँ पे खट्टर खट्टर सरकार खट्टर सरकार और जो मान हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, उनके कहने पे ये जो घपलेबाजी यहाँ पे चंडीगढ़ के अंदर जो मेयर इलेक्शन है उसमें हुई है।
हम्म। तो ललित सर, चुनावी साल का अंतिम बजट सरकार के द्वारा हाल ही में पेश किया गया है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चार जातियों पर मेन फोकस करते नजर आए। चारों जातियां आप जानते ही हैं, महिला, युवा, अन्नदाता और गरीब। इन चार जातियों पर मेन फोकस करने की वजह क्या हो सकती है, क्या लगता है? और इसी के साथ महिलाओं को लखपति दीदी एक करोड़ की संख्या मानकर चल सकते हैं आपकी लखपति दीदी जो है वो बनेंगी एक करोड़ के करीब महिलाएं, क्या लगता है?
नहीं, जब ये बात हुई थी तो मैंने बहुत सारी महिलाएं जो हमारी कार्यकर्ता भी हैं और जो मेरी जानकार है, मैंने पूछा था उनसे कि आप लखपति बनी या नहीं बनी, तो हम तो उन लखपति दीदियों को ढूंढ रहे हैं उस दिन से लेके आज तक कि वो लख लखपति दीदियाँ हैं कहाँ। आप गाँव में जाइए, आप छोटे छोटे कस्बों में जाइए, वहाँ आपको रियलिटी पता लगेगी। वो सिर्फ बातों में लखपति दीदी बनाना तो हम बना दें यहाँ पे करोड़पति दीदी, तो बातों वो बातों का खा रहे हैं 2014 से।
हम्म।
ग्राउंड रियलिटी हमारे देश की बिल्कुल अलग है। आप देखेंगे यहाँ पे किसान भी परेशान है, यहाँ पे मजदूर भी परेशान है, यहाँ पे महिलाएं भी परेशान है, यहाँ पे युवा भी परेशान है, यहाँ पे बुजुर्ग भी परेशान है। तो वो लखपति दीदी, लखपति चाचा, लखपति अंकल, ये तो जैसे कार्टून कॉमिक्स होती थी ना, उसमें बातें होती थी ये। तो यही सरकार 2014 से कर रही है और हम हम क्या पूरी जनता आज की डेट में बहुत परेशान है।
हम्म।
ये धंधाली करके चुनाव जीतने वाली पार्टी मैं इनको कहूँगा।
देश भर में ईडी की रेड जारी, खतरा तो विपक्ष को भी सता रहा होगा, क्योंकि आज पता लगा है कि दिल्ली में काफी आपके आम आदमी पार्टी के जो लीडर्स हैं उनके ऊपर, उनके घरों में ईडी की रेड पड़ी है, क्या लगता है?
देखिए, हमारी जो वहाँ की शिक्षा मंत्री आतिशी जी ने, उन्होंने एक घोषणा की थी कि आज वो सुबह 10 बजे ईडी की पोल खोलेंगे।
हम्म।
उससे पहले ही इन लोगों ने सुबह सात बजे हमारे सांसद, राज्यसभा सांसद एन टी गुप्ता जी और हमारे बहुत सारे जो नेता हैं दिल्ली के, उनके यहाँ पे छापा मारा।
मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अब तक जो शराब घोटाला है उसमें क्या मिला, प्रेजेंट कीजिए आप। वो उनसे कोर्ट भी पूछ चुका है। जब कुछ ग्राउंड पे कुछ है ही नहीं, अभी किसी आरोपी ने कह दिया कि मैं फलाने के घर दो करोड़ दे के आया, कल को मैं कह दूं मैं प्रधानमंत्री के घर दो करोड़ दे के आया, तो प्रधानमंत्री को गिरफ्तार कर लेंगे। तो ये तो सरासर उन जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रहे हैं विपक्ष को दबाने के लिए। 2024 में इनको पता है कि 2024 में ये चुनाव हार रहे हैं और आप जैसे जो निर्भीक पत्रकार हैं, जो विपक्ष की आवाज़ को बुलंद करने का काम करते हैं, मैं तो आपको कोटि कोटि नमन करूँगा।
एक लास्ट क्वेश्चन आपसे, कल जो घेराव होने वाला है सीएम के हाउस का, उसमें यमुनानगर के आम आदमी पार्टी के जो भी युवा इस पार्टी में अपना सहयोग दे रहे हैं, उन्हें और हरियाणा की जनता को कुछ मैसेज?
देखिए, मैं कहूँगा कि ये जो हम घेराव कर रहे हैं सीएम का, ये आप लोगों के लिए कर रहे हैं। तो हमारे जैसे हमारे हमारे सीनियर नेता लक्ष्मण विनायक जी ने बताया, यहाँ से साढ़े पाँच सौ की लगभग में हमारे जो दो सौ तो हमारे कार्यकर्ता हैं, बाकी जो साढ़े तीन सौ जो हमारे साथ जाने के लिए तैयार हैं कल के मिशन में। तो मैं उनको संदेश दूंगा कि आपके हक की लड़ाई आम आदमी पार्टी यमुनानगर जिले से, हर हरियाणा के हर जिले से उठाने का काम करेगी। और आने वाले जो विधानसभा चुनाव है, उससे पहले लोकसभा चुनाव है, आप लोग हमारा साथ दीजिए, जो इस तानाशाही सरकार को हटाने का हमारा साथ दीजिए।
तो तस्वीरें मैं आपको दिखा रही हूँ यमुनानगर के आम आदमी पार्टी के जिला कार्यालय से। दोस्तों, जैसे जैसे चुनावी बिगुल बजने वाला है, वैसे वैसे पूरे देश भर में विपक्ष में बैठी सरकारों के लीडर के घरों में ईडी की जो रेड है वो लगातार जारी है। दोस्तों, क्या वाकई में ही बीजेपी को विपक्ष में बैठी सरकारों से खतरा सता रहा है? और इसी के चलते बीजेपी के ऊपर जो आज के समय में सबसे बड़ा आरोप लग रहा है वो है लोकतंत्र की धज्जियां उड़ाने का, यानी कि लोकतंत्र की हत्या करने का आरोप। और इसी के चलते आम आदमी पार्टी सत्रह सॉरी सात फरवरी की सुबह हरियाणा के करनाल के अंदर सीएम के हाउस का घेराव करने जा रहे हैं और मुद्दा रहने वाला है बेरोजगारी का। और देखते हैं इस बेरोजगारी के मुद्दे के चलते क्या कुछ आम आदमी पार्टी को हासिल होने वाला है। तो मेरी आप लोगों से यही अपील, इस खबर को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो जर्नलिस्ट मनप्रीत के साथ यमुनानगर के आम आदमी पार्टी के जिला कार्यालय से मनदीप कौर की रिपोर्ट।